अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. उम्मीद करती हूँ सब लोग खुश होंगे, खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला हम सबको अपने हिफ्ज़ अमान में रखे। काफ़ी दिनों से कुछ रिक्वेस्ट आ रही थी कि आप जो है कुछ वीडियो की रिक्वेस्ट थी कि आप यहाँ पे Riyadh में रहने का एक्सपेंस जो होता है और हम फर्नीचर किधर से यहाँ पे ले सकते हैं चीप एंड बेस्ट। और थर्ड वो था स्कूल का क्वेश्चन था कि यहाँ पे बेस्ट स्कूल्स कौन से होते हैं, तो इसके बारे में आप वीडियो बनाएं। तो मैंने सोचा चलें अब <laughs> सारे सेल्स ऑफर ऑलमोस्ट फिनिश हो चुके हैं तो मैं आपके लिए इस तरह की भी वीडियो अपलोड कर देती हूँ कि यहाँ पे एक्सपेंस कितना है। देखिए एक्सपेंस की तो अगर आप बात करें तो ये आप पे डिपेंड करता है कि आप कि स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग किस तरह से आप मेंटेन करेंगे, वरना तो बहुत ही ज़्यादा सैलरी पैकेज वाले भी रह सकते हैं, कम सैलरी पैकेज वाले भी रह सकते हैं। कम की मैं बात कर यहाँ पे घर लिया तो घर आप किस तरह से घर लेना पसंद करेंगे, आप टू बी एच के लेना पसंद करेंगे, बहुत से लोग थ्री बी एच के प्रेफर करते हैं। अगर जिनकी स्मॉल फैमिलीज़ हैं, एक ही बच्चे हैं और न्यूली हस्बैंड वाइफ है, न्यूली वेड, तो उनके लिए तो सिर्फ वन बी एच के भी बहुत ही इनफ होता है। तो इस पर भी आपका डिपेंड करता है और लोकेशन पे भी डिपेंड करता है कि आप किस लोकेशन में लेना पसंद करेंगे। मोस्टली यहाँ पे जो है इंडियन, पाकिस्तानी, हमारी एशियन कम्युनिटी जो है वो मुरब्बा, मलज या हारा में प्रेफर करते हैं लेना। हारा में सबसे आपको चीप रेट्स में आपको घर मिलते हैं क्योंकि वो थोड़ा सा कंजेस्टेड एरिया है और थोड़े ज़्यादा वहाँ पे बैचलर ज़्यादा हैं, थोड़ा सेफ्टी के लिहाज से भी। कुछ हारा के भी कुछ लोकेशंस अच्छी हैं जहाँ पे आपको अच्छे और अच्छे सस्ते घर मिल जाते हैं, मीन्स अराउंड सिक्सटीन एटीन थाउजेंड रियाल में आपको अच्छे टू बी एच के फ्लैट मिल जाते हैं, पर बहुत ही रेयरली ऐसे केस होते हैं, वरना अराउंड ट्वेंटी थाउजेंड ही आपको वहाँ पर अच्छे फ्लैट्स मिलते हैं थोड़ी अच्छे एरिया में। और अगर आप थोड़े कंजस्टेड एरिया में जाते हैं तो वहाँ पे आपको सिक्सटीन एटीन थाउजेंड में मिल जाएंगे घर, पर उनकी कंडीशन इतनी अच्छी नहीं होती है। सबसे अच्छा एरिया यहाँ पे मलज आता है इंडियन या पाकिस्तानी के लिए, और वहाँ पे सबसे लोएस्ट रेट आपको ट्वेंटी थाउजेंड से स्टार्ट होता है यहाँ पे फ्लैट, जो कि वन बी एच के आपको अराउंड नाइनटीन टू ट्वेंटी मिलेंगे। और टू बी एच के फ्लैट की अभी जो रेट चल रही है वो यहाँ पे ट्वेंटी फोर थाउजेंड से थर्टी थाउजेंड तक की रेट में है। फिर आता है मुरब्बा एरिया। मुरब्बा में थोड़े से और ज़्यादा महंगे रेट हो जाते हैं, अराउंड थर्टी थाउजेंड आपको मिल जाएंगे, पर कुछ एरिया मुरब्बा में भी आपको ट्वेंटी फोर तक मिल जाते हैं टू बी एच के फ्लैट। और ओलाया में भी काफ़ी लोग रहते हैं। सबसे ज़्यादा लोग मलज या हारा में ही प्रेफर करते हैं क्योंकि यहाँ पे हमारी स्कूलिंग जो है नियर बाई होती है और जितने भी स्कूल्स हैं वो नियर में ही यहाँ पे। तो यहाँ Riyadh की ट्रैफिक बहुत ही ख़राब है, बहुत ही हेक्टिक है मैं कहूँगी, तो लोग ज़्यादा से ज़्यादा प्रेफर करते हैं वो मलज या हारा में रहें ताकि डिस्टेंस काफ़ी कम हो, वरना बच्चों को एक डेढ़ घंटे पहले निकलना पड़ जाता है और स्कूल के लिए, तो ये बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। और फिर जो है दूसरी बात मैं कहूँगी, स्कूलिंग की बात मैं कह दी, और स्कूलिंग का काफ़ी लोग पूछना चाहते हैं कि स्कूलिंग जो है आप अमेरिकन करिकुलम या ब्रिटिश करिकुलम या सीबीएसई बोर्ड आप जैसा प्रेफर करें। हम इंडियन तो ज़्यादा प्रेफर करते हैं सीबीएसई बोर्ड। सीबीएसई बोर्ड जो होता है वो हमारे लिए ये बेहतर होता है कि जब हम वापस अपनी कंट्री में जाते हैं तो हमें ईज़िली बच्चों का एडमिशन हो जाता है, तो हमारे लिए सीबीएसई बोर्ड ही ज़्यादा बेटर पड़ता है। तो सीबीएसई बोर्ड में सबसे बेस्ट स्कूल यहाँ पे आते हैं यारा इंटरनेशनल स्कूल, जो कि सबसे बेस्ट में आता है। उसकी फ़ीस जो है थर्टीन थाउजेंड से फिफ्टीन थाउजेंड ईयरली हो आपकी हो जाती है विदाउट ट्रांसपोर्टेशन। ट्रांसपोर्टेशन के अलग चार्जेस होते हैं। उसके बाद आता है अल यास्मीन, आप इंटरनेशनल स्कूल भी प्रेफर कर सकते हैं, जिसकी फ़ीस सिक्स थाउजेंड फाइव हंड्रेड से अराउंड एट थाउजेंड तक की है, ईयरली मैं बात कर रही हूँ। और इसके बाद आता है इंटरनेशनल इंडियन स्कूल Riyadh, और फिर new Middle East international school, ये भी बहुत ही बेस्ट है। सबसे बेस्ट तो यारा ही है। यारा इंटरनेशनल स्कूल के बाद न्यू मिडिल ईस्ट आता है, new Middle East international school, वो भी बहुत ही अच्छा है करी और एकेडमिक वाइज और प्लस एक्स्ट्रा करिकुलम एक्टिविटीज़ पे अगर आप ज़्यादा ध्यान देते हैं तो new Middle East I think best है। और फ़ीस के अकॉर्डिंग भी और इसको मीन्स की एकेडमिक और स्टडी और हर तरह के यारा बहुत ही ज़्यादा एक्सपेंसिव हो जाता है और अल यास्मीन भी रीज़नेबल है और I S Riyadh भी। I S Riyadh जो होता है इंटरनेशनल इंडियन स्कूल Riyadh, ये सब एम्बेसी स्कूल्स होते हैं। Embassy school Pakistani embassy schools भी हैं और इंडियन एम्बेसी स्कूल्स भी हैं, बांग्लादेशी एम्बेसी स्कूल्स भी हैं, श्रीलंकन एम्बेसी भी स्कूल्स भी हैं। हर कंट्री के अपने एक एम्बेसी स्कूल्स हर यहाँ पे हैं एवरी सिटी में, जितनी भी मोस्टली यहाँ पे Riyadh, दमाम और Jeddah जैसी सिटीज़ में एम्बेसी स्कूल्स ही हैं। लोग ज़्यादातर एम्बेसी स्कूल ही प्रेफर करते हैं, हम भी ज़्यादा एम्बेसी स्कूल प्रेफर करते हैं क्योंकि अगर आपका ट्रांसफ़र केस है तो आप दूसरी सिटी में जब आप ट्रांसफ़र करते हैं तो आपका ईज़िली ट्रांसफ़र हो जाता है और आपको हर बार जो है एडमिशन फ़ीस नहीं देनी पड़ती, बिल्डिंग फ़ीस नहीं देनी पड़ती है, आपको टी सी बस लेना है और आपका ट्रांसफ़र हो जाता है। अब बात करती हूँ मैं अमेरिकन करिकुलम जो होते हैं या ब्रिटिश करिकुलम में आप बात करें तो मिडिल ईस्ट इंटरनेशनल स्कूल है यहाँ पे और अल नूर इंटरनेशनल स्कूल है, अमेरिकन एंड ब्रिटिश करिकुलम में आता है, अल रवाद इंटरनेशनल स्कूल से। वैसे आप खुद भी जा कर के ऑनलाइन आप सर्च कर सकते हैं, सबकी वेबसाइट अवेलेबल है। आप सर्च करेंगे अगर कि बेस्ट स्कूल इन Riyadh और अकॉर्डिंग टू योर चॉइस कि आपको आई सी सी एस सी आप बोर्ड चाहिए कि आपको C B S E board चाहिए, उसके अकॉर्डिंग आप सर्च करें तो आपको मिल जाएगा। और आप मेरे ख्याल से तो पर्सनली जा कर के स्कूल को विज़िट करें और वहाँ पे जा कर के बात करें, वहाँ के आप प्रोस्पेक्टस लें, तब उसको आपको पता चलता है कि वहाँ पे कि स्कूल की कंडीशन क्या है, कैसा है, किस तरह की क्लासेस हैं, बिल्डिंग कैसी है, तब आपको ज़्यादा ही आइडिया होता है। हम तो ये ऑनलाइन ही ज़्यादा करके बता बता सकते हैं। और वैसे मेरा यहाँ का बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं रहा है। फिर थर्ड क्वेश्चन से होता है फ़र्नीचर हम यहाँ पे कहाँ से लें, तो फ़र्नीचर भी आप पे डिपेंड करता है कि आप किस तरह का कितना ज़्यादा आप एक्सपेंस कर सकते हैं फ़र्नीचर पे। अगर आपको बहुत ही अच्छे स्टाइलिश फ़र्नीचर चाहिए तो आप आइकिया जा सकते हैं, और जब भी ऑफ़र का टाइम है उस वक्त आप जाएं आइकिया में तो आपको अच्छे अच्छे फ़र्नीचर आपको वहाँ मिल जाएंगे। दूसरा आपको मिलता है option home box. Home box के भी फ़र्नीचर अच्छे होते हैं, पर जहाँ तक मैंने सुना है कि वहाँ के फ़र्नीचर इतने ड्यूरेबल नहीं होते, पर ऑफ़र टाइम में आपको थ्री थाउजेंड फोर थाउजेंड में आपको पूरा सेट मिल जाता है। सबसे बेस्ट जो लोकल्स यहाँ के प्रेफर करते हैं फ़र्नीचर वो है हराज। हराज में आपको यूज़ फर्नीचर भी मिलेंगे और न्यू फर्नीचर भी मिलेंगे, आप बनवा भी सकते हैं वहाँ पे जाके, जो कि हम लोग भी हराज से ही ज़्यादा लेते हैं। और बेस्ट वहाँ पे आपको मिल जाता है, आपको न्यू फर्नीचर भी मिलते हैं। अगर आप जाके वहाँ पे रेडीमेड फर्नीचर आपको ऑलरेडी बने हुए हैं या आपको अपने रूम के अकॉर्डिंग जिस तरह से आपको बनवाना है, मेजरमेंट के हिसाब से आपको जिस तरह की डिज़ाइन, तो वो बना के भी देते हैं और रीज़नेबल प्राइस में मार्केट रेंज से आपको वहाँ पे रेट ज़्यादा सस्ती मिलती है। वैसे वहाँ पे यूज़ फर्नीचर अगर आप लेना चाहेंगे तो वहाँ पे आपको यूज़ फर्नीचर भी थाउजेंड रियाल, फिफ्टीन थाउजेंड रियाल, बहुत से फर्नीचर हैं जो मतलब कि लोग सेल करके जा रहे हैं, जैसे हम मूव कर रहे हैं दूसरी सिटी तो वो वहाँ सेल कर देते हैं, और तो हराज वाले जो हैं उसको फिर से रेनोवेट थोड़ा सा कर देते हैं और पेंटिंग कर देंगे, जहाँ टूटा है तो उसको बना के वो फिर से रीसेल करते हैं। तो वो फर्नीचर आपको थाउजेंड फिफ्टीन हंड्रेड में आपको पूरा बेड सेट मिल जाता है। सोफ़ा सेट आपको थाउजेंड फिफ्टीन हंड्रेड में आपको अच्छा सोफ़ा सेट मिल रहा है, पूरा वॉश करके उन्होंने अच्छे से दिया हुआ है, आपको लगेगा ही नहीं कि वो पुराना है। तो सबसे बेस्ट तो ऑप्शन होता है हराज, आप जा कर के ले सकते हैं फर्नीचर। तो ये ज़्यादातर यही क्वेश्चंस मुझसे पूछे गए हैं कि यहाँ के एक्सपेंस एक्सपेंस आप पे डिपेंड करता है कि आप आ, यहाँ पे आपकी सैलरी पैकेज किस तरह से है तो आप उस तरह से एक्सपेंस करते हैं। पर अभी जिस तरह की कंडीशन है, जैसे यहाँ पे डिपेंडेंट चल रहा है, तो I think यहाँ पे अराउंड टेन थाउजेंड अगर सैलरी पैकेज है मिनिमम, तो आप एक अच्छी सी लाइफ यहाँ पे सर्वाइव कर सकते हैं। वरना अगर उससे कम है सेवन थाउजेंड एट थाउजेंड में, तो थोड़ा सा आपका मीन्स सेविंग नहीं होगी, क्योंकि मंथली एक्सपेंस ही सिक्स थाउजेंड सेवन थाउजेंड आराम से हो जाता है। बच्चों की स्कूल की फ़ीस डिपेंडेंट और ग्रॉसरी टू थाउजेंड अराउंड हो जाती है, फिर उसके बाद आपका इलेक्ट्रिसिटी बिल हो जाता है और इंटरनेट के चार्जेस हैं, तो अराउंड सिक्स सेवन थाउजेंड आपके एक्सपेंस ईजिली हो जाते हैं। तो इस वजह से अगर आपकी अराउंड टेन थाउजेंड है यहाँ पे सैलरी पैकेज है तो सबसे बेस्ट है। वैसे अभी सैलरी पैकेज जो है ज़्यादा मिलने भी लगे हैं और Riyadh में थोड़ा सा सैलरी पैकेज अच्छा भी होता है, फिफ्टीन थाउजेंड ट्वेंटी थाउजेंड है तो आप आराम से यहाँ पे रह सकते हैं, आपके एक्सपेंस भी आराम से आप कवर कर सकते हैं और प्लस सेविंग भी आपकी अच्छी होगी। तो कोशिश यही करें कि अच्छा सैलरी पैकेज हो तभी मूव करें, और थोड़ा सा रिसर्च खुद भी किया करें। हम तो सिर्फ आंसर कर सकते हैं, हम अपने अकॉर्डिंग आपको बता सकते हैं कि क्या कैसे करना है, पर ये तो आपकी अपनी खुद की चॉइस पे डिपेंड करता है कि आपको किस तरह से कैसे क्या चीज़ें लेनी है, किस तरह के स्कूल्स आपको प्रेफर करने हैं, किस तरह की Housing आपकी चॉइस पे डिपेंड करता है कि आप कितना एक्सपेंस कर सकते हैं और किस तरह का आप लोकेलिटी में रहना पसंद करेंगे। तो उम्मीद करती हूँ कि मैंने सारे क्वेश्चंस के आंसर दे दिए। काफ़ी लॉन्ग टाइम से मुझसे इस तरह के क्वेश्चंस पूछे जा रहे थे, तो मैंने यही कोशिश की कि मैं इस वक्त बनाऊं क्योंकि अभी जनवरी स्टार्ट हो गया है, तो अब स्कूल्स में एडमिशन स्टार्ट हो रहे हैं यहाँ पे। तो अभी आप स्कूल्स में विज़िट कर सकते हैं जा कर के और वहाँ पे आप चेक करें तो आपको फॉर्म मिल जाएंगे, आप फॉर्म लेकर के फिल करें। और अभी जो कंडीशन हो गई है, कोविड टाइम में टेस्ट नहीं हो रहे थे, डायरेक्ट एडमिशन हो रहे थे, पर अभी फिर से स्कूल्स में जो है टेस्ट स्टार्ट हो गए हैं, तो अभी आपको फिर से फॉर्म लेने हैं। फॉर्म लेके के आपको वो टेस्ट डेट देंगे और प्रिपरेशन के लिए जो भी उनका वो है कोर्स है वो आपको दिया जाएगा ताकि आप प्रिपेयर कर लें। और उसके बाद जो भी डेट दी जाएगी उसमें आपका बच्चों के टेस्ट होंगे, टेस्ट के फिर बाद ही वो एडमिशन देते हैं और जितनी सीट्स उनके पास अवेलेबल हैं तो इसके अकॉर्डिंग ही होता है। तो अभी आपके पास टाइम है, इस वक्त ही आपको अगर मूव करना है तो बेस्ट टाइम होता है एडमिशन के लिए भी बच्चों के लिए। तो उम्मीद करती हूँ कि मैंने सारे क्वेश्चंस के आंसर आप सबके दे दिए और thank you so much for asking me. तो <laughs> मुझे भी अच्छा लगता है कि आप मुझसे कुछ पूछें तो मैं उसका ये आंसर कर सकूँ। तो thank you so much for watching my vlogs और इसी तरह आगे भी सपोर्ट करते रहें और आगे आपको जो भी कोई चीज़ की आ, कुछ भी जानने की वो हो तो प्लीज़ आस्क करें, तो मैं कोशिश करूँगी कि मैं उस पर वीडियो बनाऊँ और आपके आंसर्स कर सकूँ। Thank you so much for watching my vlogs.